दोस्तों tamatar ke paudhe पे ये देख रहे हैं, जब ये फूल आने लगे ना तो उस समय ये जो देख रहे हैं मेरे हाथ में दो फर्टिलाइज़र हैं, दोनों फर्टिलाइज़र को अगर हम यूज करते हैं तो tamatar ke paudhe से फल तोड़ते तोड़ते हम थक जाएंगे, इतना दोस्तों इसमें फल आएगा। दोस्तों आपको बताएंगे कि ये जो दोनों फर्टिलाइज़र हैं, ये दोनों फर्टिलाइज़र क्या है, वीडियो में बने रहेगा। वीडियो अच्छा लगता है लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी आप जरूर कर दें। दोस्तों हम सबसे पहले आपको हम बता दें कि tamatar का पौधा इस टाइम पे फ्लावर की कंडीशन पे बहुत तेज़ी से आ रहा है और ये नवंबर चला महीना, नवंबर में इस टाइम पे कुछ लोगों की फ्रूटिंग भी आ रही है, जैसे आप भी देख सकते हैं। देखिए हमारे tamatar ke paudhe पे इसमें फ्रूटिंग भी आ रही है और ये देखिए इसको हम लगा रखे हैं ज़मीन में और ग्रो आप देख सकते हैं, देखिए हम इसको ग्रो बैग में भी लगा रखे हैं tamatar पौधे में और ग्रो बैग वाले भी tamatar में आप देख सकते हैं, देखिए इसमें फ्रूटिंग आना ये शुरू हो गया है। तो देखिए चाहे ग्रो बैग में लगा रखे हैं या ज़मीन में लगा रखे हैं, दोनों में से किसी में भी ये जो फार्मूला है लागू होगा। तो दोस्तों सबसे पहले हमें करना क्या है कि देखिए जो भी tamatar का पौधा हम लगा रखे हैं तो tamatar ke paudhe भी सब देख सकते हैं, मेरे पास ये छः tamatar का पौधा है, देखिए दो यहाँ पे है और चार पीछे है। तो हम अपने पास इसमें छः tamatar का पौधा लगा रखे हैं और छः tamatar ke paudhe को देखिए ये मैंने सपोर्ट दे रखा है। अगर ऊपर से आप ध्यान से देखेंगे तो हमने ये सपोर्ट दे रखा है। दोस्तों सपोर्ट देना बहुत ज़रूरी है और ग्रो बैग में भी देखिए हम लगा रखे हैं तो उसमें भी सपोर्ट दे रखे हैं, ये ज़मीन में हम लगाए हैं तो इसमें भी सपोर्ट दिए हैं। दोस्तों सपोर्ट अगर नहीं देंगे ना, जैसे अभी देख रहे हैं, देखिए आप ध्यान से देखिए जो पत्तियाँ हैं, ये पत्तियाँ दोस्तों पीला होना शुरू हो जाएगी। जैसे भी देखिए ये ध्यान से देखेंगे ना तो जैसे ये ये पत्तियाँ ये मिट्टी जब चिपकती है ना दोस्तों, मिट्टी में चिपकने के बाद ये लगती है सड़ने। और दोस्तों पत्तियाँ ही किसी भी पौधे की जान होती हैं। तो मेरे सीधा कहने का मतलब है कि आप सपोर्ट दे दीजिए और सपोर्ट देने के बाद करना का जो ये जो फर्टिलाइज़र है, इस फर्टिलाइज़र को हम आपको बता रहे हैं कैसे देना है। उसके बाद सबसे उसके पहले ज़मीन में हमको देना बहुत ज़रूरी है इस टाइम पे। और ज़मीन पे हमें क्या देना है, ज़मीन की अगर हम बात करें तो दोस्तों आप नोट कर लीजिए, ये स्पेशल tamatar के लिए खाद है। और ये कौन कौन सा खाद है, ये आप चाहे ग्रो बैग में लगा रखे होंगे या ज़मीन में लगा रखे होंगे। ज़मीन में दोस्तों अगर हम लोग लगाते हैं तो चार पांच पौधे ही लगाते हैं। चार पांच पौधे tamatar का हमारे लिए बिल्कुल पर्याप्त रहता है हमारे घरों के लिए। अच्छे से अगर फलना शुरू हो गया तो दोस्तों फल ही फल आना शुरू हो जाएगा। तो देखिए इसमें जो फर्टिलाइज़र हम ले रखे हैं, क्या ले रखे हैं, देखिए tamatar के लिए स्पेशली ये सरसों कली का पाउडर है और tamatar दोस्तों ये बहुत सूट करता है और tamatar पर इसको देते हैं तो रिस्पांस बहुत अच्छा मिलता है। दूसरे नंबर पर इसमें क्या है, देखिए दूसरे नंबर पर ये ले रखे हैं जाइम। दोस्तों ये जो बायोजाइम है ना, ये tamatar के लिए बहुत ही बेहतरीन काम करता है, स्लो रिलीज फर्टिलाइजर काम करता है। और तीसरे नंबर पर हम ले रखे हैं, देख, देख सकते हैं ये है बोन मिल। दोस्तों इसमें फास्फोरस की प्रचुर मात्रा पाई जाती है और इसके बदले में आप रॉक फास्फेट भी आप इसे हटा के दे सकते हैं अगर बोन मिल यूज करना आप नहीं चाहते हैं तो। दोस्तों मैं बार-बार हर वीडियो में बोलता हूं कि बोन मिल आपको अच्छी कंपनी का यूज करना होता है, क्योंकि तो होता क्या है ना कि बोन मिल अच्छी कंपनी का नहीं यूज करेंगे तो कहीं ना कहीं दोस्तों बोन मिल फंगस भी बहुत तेज़ी से आता है। देखिए हम तीनों को मिक्स कर लेते हैं। एक पौधे के लिए अगर हमको देना है तो जैसे अब ये ग्रो बैग में लगा हुआ जो पौधा है तो इसको अगर हमको देना है तो ध्यान से आप देख सकते हैं। देखिए ये 10 ग्राम हम ले लें सरसों की खली का पाउडर, उसके बाद दोस्तों 10 से 15 ग्राम ले लिए ये बोन मील ले लें, और ये 20 से 25 ग्राम ले लिए ये बायोजाइम। और तीनों को लेने के बाद दोस्तों हमको करना क्या है, ये मिक्स कर देना है। और इसको इस तरीके से नहीं देना है, इसको दोस्तों देना है आपको कंपोस्ट में। जैसे आप ये देख रहे हैं ये कंपोस्ट में देना है, ये आपको ध्यान देना है। कंपोस्ट दोस्तों, कंपोस्ट में वर्मी कंपोस्ट ले सकते हैं, किचन वेस्ट कंपोस्ट ले सकते हैं, दोनों में से कोई भी आप ले सकते हैं। कितना लेना है दोस्तों, इतने से बड़े से पौधे के लिए अगर ज़मीन में हम लगा रखे हैं या ग्रो बैग में लगा रखे हैं तो दोनों में से दोस्तों कम से कम अगर ज़मीन में लगा रखे हैं तो थोड़ा सा इसको अधिक आप दे दीजिए, इसको एक के जी कंपोस्ट दे, दे दीजिए एक पौधे को, और ग्रो बैग में लगा रखे हैं तो इसमें आधा के जी आप दे दीजिए। तो देखिए इसको हम इसमें इसकी मात्रा दोनों में सेम रहेगी, बस ये कंपोस्ट की मात्रा को आपको घटाना और बढ़ाना है। देखिए हम इसमें डाल दिए और डालने के बाद इसको इसमें करते क्या है, कर लेते हैं ये मिक्स। देखिए मिक्स कर लिए और मिक्स करने के बाद अब बात आती है इसे कैसे देना है। तो आइए आपको दिखाते हैं कैसे इसको देना है। देखिए देने के लिए करना क्या हमको कि दोस्तों सबसे पहले तो आप तो जानते ही है कि अगर ग्रो बैग में हम लगाए हैं तो इसकी भी इसकी भी करनी है अच्छी तरीके से गुड़ाई, अगर ज़मीन में लगाए हैं तो इसकी भी करनी है अच्छी तरीके से गुड़ाई। जो भी इसमें खरपतवार है इसको तो आपको सबसे पहले हटाना ही होगा। देखिए इस तरीके से इसको हम गुड़ाई करके अच्छे तरीके से और हटा लेते हैं खरपतवार को। दोस्तों गुड़ाई करना बहुत ज़रूरी होता है, चाहे हम ग्रो बैग में लगाएं या कंटेनर में, गमले में या ज़मीन में, गुड़ाई बहुत ज़रूरी होता है। देखिए मैंने गुड़ाई कर दिया और गुड़ाई करने में करना क्या है, देखिए ध्यान दीजिए आप, ये जो फर्टिलाइज़र है ना, इस फर्टिलाइज़र को लेके इस तरीके से आप चारों तरीके से ये फैला दीजिए। जो खरपतवार है इसको आप हटा दीजिए। देखिए इसको फैला दीजिए और एकदम जड़ के पास आपको नहीं देना है। देखिए ये फैला दिए और फैलाने के बाद एक काम क्या करना है कि जो ये मिट्टी है ना, इस मिट्टी को दोस्तों, इस मिट्टी को इस तरीके से ऊपर साइड्स में ये लगा देना है। देखिए ये काम करना बहुत ज़रूरी है। चारों तरफ से जो मिट्टी है, मिट्टी को ये आपको लगा देना ऊपर साइड में। अगर ग्रो बैग में हम लगा रखे हैं तो दोस्तों ग्रो बैग में मिट्टी को लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। देखिए ये हो गया और इसके बाद इसको हम दे देते हैं ये पानी।
ऊपर हम दे देंगे पानी दोस्तों, नीचे ये रिस के ये चला जाएगा। देखिए ग्रो बैग में भी हम इसको यूज कर देते हैं इस फर्टिलाइज़र को, और ग्रो बैग में हम देखिए यूज करने के बाद इसकी भी अब ग्रो बैग में क्या है दोस्तों कि इसकी जैसा हम यूज करते हैं, पहले तो करते हैं गुड़ाई, गुड़ाई करने के बाद इसको खाद को यूज करते हैं, खाद को यूज करने के बाद दोबारा फिर करते हैं हम गुड़ाई, और दोबारा गुड़ाई करने के बाद तब इसको हम देते हैं पानी। ये आपको ध्यान रहे। देखिए हम इस तरीके से इसमें भी ये सारी प्रक्रिया फॉलो कर दे रहे हैं। अब दोस्तों बात आती है जो मैंने आपको फर्टिलाइज़र बताया था शुरू में कि इस फर्टिलाइज़र को हम यूज करेंगे तो रिस्पांस बहुत अच्छा मिलेगा। तो देखिए जो फर्टिलाइज़र है ना, ये जो फर्टिलाइज़र आप देख रहे हैं ये है एप्सम साल्ट। दोस्तों कैसे इसको यूज करते हैं, देखिए हम ले रखे हैं एक लीटर पानी, ध्यान से देखिए, और इस एक लीटर पानी में हमको एप्सम साल्ट दोस्तों कितना लेना होता है, दोस्तों एप्सम साल्ट हमको लेना होता है दस ग्राम, ये आपको ध्यान देना है। देखिए दस ग्राम हम लेते हैं एप्सम साल्ट। दोस्तों इस एप्सम साल्ट को आप ज़रूर अपने टमाटर के पौधे पे यूज करिए, बस एक बार यूज करिए, रिस्पांस देखेंगे ऑटोमेटिक पौधा आपका बोलने लगेगा। और देखिए ये क्या है दोस्तों, ये है सीविड लिक्विड फर्टिलाइजर, और इसको कितना यूज करना है दोस्तों, इसको यूज करना है दो से तीन एम एल। अब अब दोस्तों बात आती है ना कि टमाटर के पौधे पे, बैगन के पौधे पे दोस्तों हमेशा फंगिसाइड का भी यूज करना बहुत ज़रूरी होता है, या फंगिसाइड या दोस्तों अगर नीम ऑयल आपके पास होगा। दोस्तों हम आपको हमेशा बताते हैं कि जब भी किसी भी पौधे पे या सब्जी, खासतौर से सब्जी वाले पौधे पे अगर हम दवा का छिड़काव करते हैं तो हर पंद्रह दिन पर अगर दवा का छिड़काव करते हैं तो हर पंद्रह दिन पे एक बार उसमें नीम ऑयल पाँच से दस एम एल ज़रूर मिलाया करिए दोस्तों, चाहे कोई डिजीज हो या ना हो। इसलिए कि दोस्तों अगर नीम ऑयल उसमें आप मिक्स करते रहते हैं तो दोस्तों होता क्या है ना कि हमारे टमाटर के पौधे पे, बैगन के पौधे पे, मिर्च के पौधे पे जो जो फंगस आने की संभावना होती है दोस्तों जल्दी नहीं आता है, उसकी पत्ती भी बिल्कुल रहती है, ये ये बिल्कुल रहती है फ्रेश। दोस्तों इसको अच्छे तरीके से इसको हम घोल देते हैं। देखिए इसको घोलने के बाद इसको स्प्रे पंप में हम ये ये भर लेते हैं। दोस्तों अब इसका हम छिड़काव इस पर कर देते हैं, और छिड़काव दोस्तों आप इस पर करिए, और इसका दोबारा आप दस दस दिन बाद, दस दिन बाद या एक सप्ताह बाद दोबारा इसी का आप इसे रिपीट कर दीजिए अपने टमाटर के पौधे पे। इसके बाद देखेंगे ना आपके टमाटर के पौधे दोस्तों इतना फ्लावर आएंगे, और वो फ्लावर जो आएंगे वो दोस्तों फूल में कन्वर्ट होंगे, क्योंकि फ्लावर वो झड़ने वाले नहीं है जब इसका अगर हम यूज करेंगे तो। उसके बाद देखेंगे रिस्पांस आपको बहुत ही दोस्तों अच्छा मिलेगा।
और आपका दोस्तों जो पत्ती है ना, पत्ती बिल्कुल फ्रेश रहेगी अगर इसमें नीम ऑयल का भी यूज करके इसका यूज करेंगे तो। देखिए ग्रो बैग में हम जो लगा रखे हैं उसको भी हम इसमें यूज कर लेते हैं। दोस्तों जो ग्रो बैग देख रहे हैं ना, ये मैंने बोड़ी का बनाया हुआ है और फ्री का बनाया ग्रो बैग, और इसको आप जान नहीं जानते हैं तो आई बटन में इसका लिंक दे दिया हूँ, जाके चेकआउट कर सकते हैं कि इसको फ्री में कैसे बनाते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब आप जरूर कर दें। अगर मिलते हैं न्यू वीडियो में टॉपिक के साथ। धन्यवाद।